हाय फ्रेंड, आज हम बात करेंगे पर्यावरण की। पर्यावरण शब्द का निर्माण दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। पहला होता है परि, दूसरा होता है आवरण। परि यानी जो हमारे चारों ओर है, आवरण जो हमें चारों ओर से घेरे हुए है। अर्थात जो पर्यावरण का शाब्दिक अर्थ होता है चारों ओर से घेरे हुए। दोस्तों, जो पर्यावरण है, पर्यावरण उन सभी भौतिक, रासायनिक एवं जैविक कारकों का समष्टिगत एक इकाई होता है जो किसी जीवधारी अथवा पारितंत्रीय आबादी को प्रभावित करता है तथा उनके रूप, जीवन और जीविता को तय करता है। पर्यावरण वह है जो कि प्रत्येक जीव के साथ जुड़ा हुआ है और हमारे चारों तरफ़ वो हमेशा व्याप्त रहता है। इसका सामान्य अर्थों में यह हमारे जीवन को प्रभावित करने वाले सभी जैविक और अजैविक तत्वों, तथ्यों एवं प्रक्रियाओं और घटनाओं के समुच्चय से निर्मित इकाई होता है। ये हमारे चारों ओर व्याप्त होता है और हमारे जीवन की प्रत्येक घटना इसी के अंदर संपादित होती है तथा हम मनुष्य अपनी समस्त क्रियाओं से इस पर्यावरण को प्रभावित करते हैं। इस प्रकार एक जीवधारी और उसके पर्यावरण के बीच बहुत सारे संबंध भी होते हैं। दोस्तों, अब हम जानेंगे कि जो हमारा पर्यावरण है उसे हम किस तरह से प्रदूषित करते हैं और पर्यावरण प्रदूषण होता क्या है। पर्यावरण प्रदूषण मानवीय क्रियाकलापों के अपशिष्ट उत्पादों से मुक्त द्रव्य एवं ऊर्जा का परिणाम होता है। प्रदूषण के बहुत से प्रकार होते हैं दोस्तों। प्रदूषकों के परिवाहित एवं विषित होने के माध्यम के आधार पर प्रदूषण को चार भागों में डिवाइड किया गया है, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, भू प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण। तो दोस्तों, जो जल प्रदूषण होता है, जल प्रदूषण में प्रदूषित गैसीय, तरल और ठोस कणों, अणुओं या कणों का शामिल होना शामिल है, जो जल स्रोत की संरचना को बदल देते हैं। मानव गतिविधि से जल प्रदूषण के कई कारण होते हैं। उसका अत्यधिक उपयोग कीटनाशक, कृषि में उर्वरकों के कारण वे पास में पानी से बह सकते हैं। औद्योगिक निर्वहन में धातु, यौगिक, सॉल्वेंट्स, एसिड और क्षार जैसे खतरनाक रसायन होते हैं, जबकि अनुचित तरीके से उपापचरित सीवेज में लाखों रोग फैलाने वाले रोगजनक और अवांछित पोषक तत्व पाए जाते हैं।
एसिड और क्षार जैसे।
दोस्तों, अब हम जानते हैं वायु प्रदूषण के बारे में। वायु प्रदूषण गैसीय कणों, अणुओं और कणों के निकलने के कारण होता है और वातावरण में उच्च तापमान और दबाव पर औद्योगिक प्रतिक्रियाओं और वाहनों के निकास पाइप से छोटे कण, उप उत्पाद के रूप में जारी होते हैं। खतरनाक गैसीय अणु जैसे ग्रीन हाउस गैसें उनमें जैसे कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, मीथेन, ओजोन, नाइट्राइट ऑक्साइड और सल्फ़र डाइऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जीवाश्म ईंधन, दहन, ये सब भाग लेते हैं। नेक्स्ट होता है दोस्तों सॉइल प्रदूषण। मृदा प्रदूषण में अवांछित रसायनों का प्रवाह शामिल होता है। मिट्टी जैसे वे जिससे वे दूषित और कम उपजाऊ हो सकते हैं। उर्वरकों के अत्यधिक उपयोग से मिट्टी में बहुत से अधिक पोषक तत्व हो सकते हैं, जबकि उर्वरकों के अधिक उपयोग से मिट्टी में बहुत अधिक पोषक तत्व हो सकते हैं।
बहुत से
कीटनाशक मिट्टी को जहरीला बना सकता है और जैव विविधता को कम कर सकता है। दोस्तों, ये जुताई बुआई जैसी गहन कृषि मिट्टी को शारीरिक रूप से परेशान कर सकता है और उन्हें अधिक कमज़ोर बना सकता है। अब हम जानेंगे दोस्तों ध्वनि प्रदूषण के बारे में। शोर प्रदूषण एक निश्चित क्षेत्र से में सुनाई देने वाला शोर की मात्रा में वृद्धि होता है।
होता है।
ध्वनि प्रदूषण के कारणों में भारी औद्योगिक मशीनरी और वाहन, जैसे कि उदाहरण के लिए निर्माण स्थल पर या बहुत सारे लोगों वाले कार्यक्रमों में लाउड स्पीकर, मेगाफोन शामिल होते हैं। ध्वनि प्रदूषण पारिस्थितिक तंत्र और शोर के स्रोत के पास रहने वाले लोगों पर दबाव डाल सकता है।
दबाव डाल सकता है।
नेक्स्ट होता है प्रकाश प्रदूषण। किसी स्थान पर प्रकाश के सामान्य स्तर में किसी भी परिवर्तन से संबंधित होता है। दोस्तों, अब हम जानेंगे पर्यावरण संरक्षण कैसे करें हम।
जानेंगे पर्यावरण संरक्षण कैसे करें हम।
विज्ञान के क्षेत्र में असीमित प्रगति तथा नए आविष्कारों की स्पर्धा के कारण आज का मानव प्रकृति पर पूर्णतः विजय प्राप्त करना चाहता है फ्रेंड। इस कारण प्रकृति का संतुलन क्या हो रहा है, बिगड़ गया है। वैज्ञानिक उपलब्धियों से जो मानव प्राकृतिक संतुलन को उपेक्षा की दृष्टि से देख रहा है, दूसरी ओर जो हमारी धरती है उस पर जनसंख्या की निरंतर वृद्धि, औद्योगिकीकरण एवं शहरीकरण की तीव्र गति से जहाँ प्रकृति के हरे भरे क्षेत्रों को समाप्त किया जा रहा है। दोस्तों, जो पर्यावरण संरक्षण है उसकी महत्व संपादित करें, जैसे पर्यावरण संरक्षण का समस्त प्राणियों के जीवन तथा इस धरती के समस्त प्राकृतिक परिवेश में घनिष्ठ संबंध होता है। प्रदूषण के कारण सारी पृथ्वी जो है वो दूषित हो रही है और इससे जुड़े सभी जीव जंतु, पेड़ पौधे वो।